नमस्कार जी, एक छोटी सी चीज़ है, लोग कभी भी उसको रिपेयर नहीं करते। और फिर वो आदमी या तो आपकी steering को हार्ड कर देता है या फिर कट कर देता है और प्ले हो जाता है। और मैं उससे जुड़ी एक इंटरेस्टिंग चीज़ बताऊंगा, वो होता छोटा है पर महंगा बहुत है। मैं बात कर रहा हूँ इसकी, इसे कहते हैं steering cross column. ये कॉलम होगी जो रॉड है और ये अपना क्रॉस हो गया। क्रॉस मतलब ये क्रॉस चलता है, दो जॉइंट ये ऊपर है और दो जॉइंट नीचे है। हाँ, ये दोनों जॉइंट एक बैरिंग के थ्रू जोड़ते हैं जो कि 90 डिग्री पे काम करता है। जैसे अगर जॉइंट ऐसा जुड़ा है तो उसकी बैरिंग्स ऐसे काम करेंगे, तो इसी पे रहता है। इस पे दो जॉइंट होते हैं, क्रॉस होते हैं, एक ये और एक जस्ट नीचे आप देखोगे यहाँ पे। ये वाला तो उतना प्रॉब्लम नहीं करता है, पर ये वाला अच्छा खासा प्रॉब्लम करता है, ये वाला, क्योंकि आप देख रहे हो इसमें मिट्टी चली जाती है और यही हार्ड हो जाता है। तो उसे चाहे आप पेट्रोल से धो ले चाहे डीजल से धो ले। और ऑयलिंग का क्या सिस्टम है वो भी मैं आपको आगे चल के बताऊंगा। और सबसे बड़ी बात, ये क्रॉस आपको देखने में तो छोटे मिल दिखते हैं पर ये काफ़ी महंगे हैं, 700 500, कंपनी वाला तो 700 रुपये के आसपास है और दोनों में सेम ही है, कोई अंतर नहीं है। और ठीक सामने देखेंगे तो यहाँ पे एक रबर का क्रॉस लगा हुआ है, यही जब कट जाता है तो आपकी ये जो steering है वो हिलने लगती है। तो इसका भी रबर और ये भी मिल जाता है बाहर। वैसे ये क्रॉस कंपनी में 4500 के आसपास है, कुछ जगह पे 2500 के। मैंने पहले पता किया था तो 4500 के पास है, अभी 2500 कुछ लोग बता रहे हैं, तो लगभग इसी के आसपास है। तो आप सीधे उसको ना बदलवाएं, आप एक बार चेक कर लें कि अगर छोटी मोटी चीज़ें हैं ना तो इंडिविजुअली करें। अगर आपके दोनों नीचे के ऊपर के क्रॉस ख़राब है तो मैं तो आपको सीधी सी सलाह दूंगा, रबर भी कटी है कि आप नया ही लगवा दो, क्योंकि और एक तो नया भी पार्ट हो जाएगा। तो इसको ज़रूर ध्यान दें। ये देखिए इसमें हल्का सा प्ले रहता है और ये देखिए ये ये जो प्ले है ना, आप देखो कि यहाँ पे रबर की एक गोली लगी है और उधर प्लेट है, इस प्लेट के बीच में हल्का सा गैप है, इसलिए ऐसा होता है। तो ये झटके का कारण सीधे steering पे झटका ना लगे, इसके लिए वो दिया होता है। तो इसे साफ कर ले, मैं भी आपको साफ करके दिखाता हूँ। ये देखिए इसमें मैंने हल्का सा पेट्रोल ले लिया है। एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपको मिट्टी हटानी है, समझ रहे हैं, आपको मिट्टी हटानी है। लुब्रिकेशन की बात बाद में आती है, क्योंकि इसके अंदर रबर की कुशनिंग होती है। यहाँ पे कैमरा जा ही नहीं पाएगा, आपको ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे हल्की सी रबर लगी हुई। तो ऑयल आप डाल सकते हैं, पर कौन सा ऑयल डाल सकते हैं उसके भी बारे में मैं बात करूंगा। सबसे पहला आपका मेन एम होना चाहिए कि वहाँ से कचरा हटाना है। कचरा जब वहाँ से हट जाता है तो जाम नहीं करता। तो सबसे पहले तो आपको नीचे वाला साफ करना है, तो यहाँ पे जाना ही सबसे ज़्यादा मुश्किल है। तो मैं आपको इसके हाइपर लैप्स दिखाऊंगा।
अभी देखिए हमने कचड़े को साफ कर लिया है अच्छे से। अभी एक टर्न और घुमाएंगे इसको। देखिए अपना ऊपर आ गया है, अब हमें इसे फिर से डाल, ध्यान से देखिए, पहले आपको ब्लैक दिख रहा था ना, अभी देखो आप उसके जो ग्रीन है रबर्स वो एक्सपोज हो गए हैं। तो अपना मिट्टी साफ हो चुका है। अभी इसकी फ्रंट की बारी है। ध्यान से देखिए अपना ये पूरा चमकने लगा है। अब इसकी ऑयलिंग की बारी। देखिए क्रॉस अपना चमक रहा है दोनों, वो देखिए वो भी चमक रहा है बिल्कुल, रबर्स दिख रही है उनकी। तो अब इसमें लुब्रिकेशन करना है, तो मैं इसमें क्या डाल रहा हूँ, हम इसमें डाल रहे हैं गियर ऑयल। अभी ठाकुर साहब को मैं बोलूँगा घुमाने को, तो घुमाएंगे, हल्का सा घुमाई और घुमाई, बस बस बस, थोड़ा तिरछा करी, बस बस, हम्म, और घुमाई, हम्म, और घुमाई, बस रुकी, और घुमाई, एक राउंड घूम जी का, बस बस रुको रुको। आपको हमेशा जो ऑयलिंग करनी है वो पीछे से करनी है, फ्रंट से नहीं करनी है, इतना ध्यान रखिएगा। चलिए अब उल्टा वाला घुमाओ। अब इसकी ऑयलिंग की बारी, घुमाई, रुकी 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 रुकी, और घुमाई उल्टा, देखा आता है नहीं, और घुमाई उल्टा, हाँ, और घुमाई, बस करी, बस अपनी ऑयलिंग हो चुकी है। देखिए आ, कुछ लोग बोलेंगे कि डीजल से पेट्रोल से ये है वो है, छोड़िए उसकी बात, ये ट्राइड एंड टेस्टेड है। आई बटन पे मैं एक वीडियो दिखाऊं दूंगा, उसको जाके आप देखना अगर आपने नहीं देखा है। उसमें आठ हज़ार का काम, मतलब पच्चीस पैसे, पच्चीस रुपए का काम था, उसमें आठ हज़ार लगे। अभी भी उसमें उसी का काम है, वो आठ हज़ार उसके बच जाते, मुश्किल सात सौ रुपये का काम था, पर यही प्रॉब्लम आई उन उस वाली गाड़ी में यही प्रॉब्लम थी, मिट्टी फंस गई, काट उसके जो छोटे छोटे पिंस होते हैं जिस पे ये घूमता है क्रॉस, वो कट गए थे। मैं क्रॉस अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, है भी अपने पास क्रॉस, पर अलग से बनाऊंगा तो आपको ज़्यादा समझ में आएगा। इनमें क्या होता है, जैसे ये पूरी पुल्ली होती है, इसके अंदर ऐसे छोटी छोटी राड होती है, उनके ऊपर ये घूमता है। तो एक राड कट गई होगी तो जब वो घुमाए तो कभी कभी उसमें मिट्टी चली जाए तो हार्ड हो जाती थी, फिर से वो हार्ड हो गई है। तो अभी प्रोग्राम चल रहा है कि देखते हैं कब करना है, कैसे करना है। तो डीजल मैंने इसलिए डाला कि डीजल उतना मोटा नहीं हो, उतना पतला नहीं होता, स्प्रिट की तरह बिहेव नहीं करता जैसा पेट्रोल करता है।
लुब्रिकेशन रहता है, इसलिए मैंने डाला है। दूसरा, गियर ऑयल मोटा होता है, वो वही काम करता है जो आपकी क्रॉस में ग्रीसिंग काम करती है। तो ये मिट्टी जैसे ही पड़े, इसकी टाइमिंग नहीं है, आपके में ऐसा लगे कि मिट्टी ज़्यादा पड़ रही है तो आप उसे साफ कर लें, मिट्टी उसमें गिरनी नहीं चाहिए। आपके क्रॉस लंबे समय तक चलेंगे, ना कटेंगे, फ्री भी हो जाएंगे। अगर थोड़ी बहुत हार्ड चल रही है तो फ्री भी हो जाएगा और आपको इसमें ज़बरदस्ती के पैसे नहीं डालने पड़ेंगे, क्योंकि हल्की सी चीज़ है यार। मेरे को कितना पाँच रुपये का डीजल लगा, पाँच रुपये का ऑयल लगा, एफर्ट बहुत कम था। हाँ, जाने आने में दिक्कत होती है। ये देखिए मेरे में स्क्रैच लग गया, अब आपको कैमरे पे दिखे नहीं दिखे, थोड़ा सा लग गया है। मैं गारंटी देता हूँ जिनके ball joint की प्रॉब्लम नहीं होगी ना, एक बार करके देखिए, शायद आपका steering hard आ जाए। खासकर पावर प्लस वाले ज़रूर करेंगे, M two D I C R वाले भी कर ले, कोई दिक्कत नहीं है, ट्राइड एंड टेस्टेड है, ऑलरेडी हमने एक गाड़ी का सुधार दिया है, तो आप ऐसे ही कर सकते हैं। गियर ऑयल डालिए, वो ज़्यादा बढ़िया है। इंजन ऑयल, ख़राब ऑयल नहीं डालना चाहिए कि घर में कोई इंजन ऑयल पड़ा है टू व्हीलर का, फोर व्हीलर का, तो क्योंकि उसमें मेटल पार्टिकल्स होते हैं और इसके सबसे बड़े दुश्मन मेटल पार्टिकल्स होते हैं, तो मेटल पार्टिकल्स नहीं होने चाहिए, प्लेन बिल्कुल सादा साफ ऑयल होना चाहिए। गियर ऑयल है तो ठीक है, इंजन ऑयल भी एक बार चल जाएगा और ग्रीसिंग तो इसमें हो नहीं, बस। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, यही दिखाना था। धन्यवाद।